नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है Sumit Rathi और आप सभी मेरे साथ हैं आपके अपने चैनल पे जिसका नाम है EduRathi IAS। एक बार जल्दी से आ जाइए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा ताकि सारे लोग जो हैं वो आपके साथ में और हमारे साथ में जुड़ सके। उम्मीद कर रहा हूं दोस्तों मेरी आवाज़ आप तक आ रही है, आप मुझे देख भी प्रॉपर तरीके से पा रहे हो। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं हमारे आज के करंट अफेयर के साथ। बट बिफोर that मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि हमारा जो टेलीग्राम चैनल है वो कौन सा है। This is my Telegram channel, आप मेरे साथ पीछे देख रहे होंगे दोस्तों, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है। इस टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आपको मेरे साथ जुड़ना है और जब आप मेरे साथ जुड़ जाएंगे दोस्तों उसके बाद सारी क्लास की अपडेट्स वगैरह सब आपको दोस्तों यहाँ पर मिल जाएगी। तो फटाफट से दोस्तों इसको फॉलो कर लीजिए। अगर आप किसी और टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़े हैं तो मैं आपको बता दूं, this is the only Telegram channel right now right now I have. इसके अलावा मैं और दूसरा मेरा कोई भी टेलीग्राम चैनल जो है वो नहीं है, ये बात मैं आपको बता देना चाहता हूं। T dot M E slash Sumit Rathi official. आज का जो पहला टॉपिक है दोस्तों, it is related to the bitcoin. ये हमारा बिटकॉइन से रिलेटेड है, इसको हम पढ़ने वाले हैं। गाइज एक बार यार प्लीज आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज आप लोग इसको शेयर कर दीजिएगा सेशन को। चलिए now let's begin the class. पहला जो टॉपिक है it's related to the bitcoin. यहां पे आप टर्म देख रहे हो जिसको हम कहते हैं बिटकॉइन हाल्विंग। बिटकॉइन हाल्विंग क्या होता है? देखो हाल्विंग जो है एक, एक वर्ड आया हाफ, उससे लगभग लगभग ये मैच कर रहा है। हाल्विंग का मतलब होता है रिड्यूस कर देना, कम कर देना, डिक्रीज कर देना। दोस्तों आप सोचो दुनिया के अंदर में ना अब बिटकॉइन माइनिंग कितनी बढ़ गई होगी जब से लोगों को समझ में आया यार बिटकॉइन में इतना पैसा है। और बिटकॉइन की माइनिंग ऐसा कुछ नहीं है कि इसके लिए सरकारी अप्रूवल लगता है, कोई खजाना होता है कि जहां पे जैसे गोल्ड की माइनिंग एक पर्टिकुलर जगह पे होती है, यहां पे ऐसा देखो कुछ भी नहीं है। बिटकॉइन माइनिंग क्या होता है, किसी के पास में भी एक बड़ा भारी सुपर कंप्यूटर हो, उसको लगाओ और बिटकॉइन माइनिंग होती है, ठीक है, कोई भी कर सकता है बिटकॉइन माइनिंग, मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन ऐसे अगर सब लोग सारे काम छोड़ छाड़ के बिटकॉइन माइनिंग करने लग जाएं तो सोचो कितने बिटकॉइन जो है जनरेट हो जाएंगे। ऑल्दो ये बहुत बड़ी प्रोसेस है, नॉर्मल हमारे कंप्यूटर जो होते हैं नॉर्मल जो वो बिटकॉइन जनरेट नहीं कर सकते, उसके लिए मतलब बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोसेसर के और बहुत मतलब भारी भरकम सेटअप चाहिए होता है जो बिटकॉइन जनरेट करते हैं। लेकिन सब लोग सारे काम छोड़ छाड़ के, अभी तो खैर बिटकॉइन का इतना चल नहीं रहा, लेकिन एक टाइम था जब बिटकॉइन बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया था, बिटकॉइन की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो गई थी। तो ऐसे टाइम पे आपको नहीं लगता कि सब लोग सब छोड़ छाड़ के कहे चलो भाई बिटकॉइन माइन करते हैं।
वो करते हैं, मतलब कर सकते हैं, ऐसा सिचुएशन हो सकता है, ऐसी कंडीशन हो सकती है कि सब लोग कहें चलो बिटकॉइन माइन करते हैं, बट ऐसी अवस्था के अंदर में कई सारी यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाती है। क्या कि मार्केट के अंदर में बहुत एक्सेस अमाउंट के अंदर बिटकॉइन आ जाएगा और जब भी किसी चीज़ की सप्लाई बढ़ जाती है तो कंटिन्यूस सप्लाई की वजह से उसकी डिमांड घट जाती है, डिमांड घटेगी तो प्राइस घट जाएगा। अब इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए दोस्तों एक प्रोसेस की जाती है हर चार साल में, जिसको बिटकॉइन हाल्विंग कहा जाता है, ठीक है, मतलब रिड्यूस कर देना। तो हर चार साल के बाद क्या होता है, एक पर्टिकुलर अमाउंट जो होता है बिटकॉइन का, वो आने के बाद जो ब्लॉक साइज है उसका वैल्यू जो है वो 50% डिक्रीज कर देते हैं, ताकि भविष्य के अंदर में जो उसका बिटकॉइन का जो डिमांड है और साथ-साथ में उसकी जो सप्लाई है वो मैनेज रहे। तो ये इस टॉपिक में आया हुआ है। जीएस पेपर दो से संबंधित, जीएस पेपर दो से नहीं, जीएस पेपर तीन से संबंधित है दोस्तों आपका ये IT and computer and mobilisation of resources, economy से संबंधित है। यहां पे आप देख सकते हो दोस्तों टॉपिक आया हुआ है कहां पर, आपका The Hindu में। So let's have a discussion over it. So क्या होती है सर बिटकॉइन हाल्विंग, उस पर हम बात करेंगे दोस्तों। क्रिप्टो करेंसी से किस प्रकार से एसोसिएटेड है वो सब हम बात करेंगे। तो दोस्तों चार साल के बाद होती है, तो इससे पहले वाली बिटकॉइन हाल्विंग जो थी वो 2020 में हुई थी। तो उसके बाद अगर हम बात करें 2024, तो अभी अप्रैल के अंदर में बिटकॉइन हाल्विंग होने वाली है। तो इसका क्या फर्क पड़ेगा, क्या चीजें पड़ेगी, वो हम देखने वाले हैं। बट सबसे पहले समझते हैं दोस्तों ये बिटकॉइन हाल्विंग होती क्या है। जैसे मैंने आपको बताया दोस्तों, ये एक ऐसा इवेंट होता है जिसमें जो नए माइनिंग ब्लॉक है उसकी जो रिवॉर्ड है उसको 50% डिक्रीज कर दिया जाता है, ठीक है। इससे क्या होगा दोस्तों, जो माइनर होते हैं ना, they will receive fewer bitcoin, जो हर ट्रांजेक्शन है उसके बदले में उनको फ्यूअर बिटकॉइंस, मतलब कुछ कम बिटकॉइंस मिलते हैं। बिटकॉइन हाल्विंग बहुत सिग्निफिकेंट इवेंट है दोस्तों। इसका मतलब क्या होता है, reward for mining new block. आपने न्यू ब्लॉक माइन किया है, लेकिन उसका जो एफिशिएंसी है, उसकी जो वैल्यू है, उसका जो रिवॉर्ड है, उसको 50% तक क्या कर दिया जाता है, रिड्यूस कर दिया जाता है। इससे क्या होता है, it leads to the miner receiving fewer bitcoin for verifying transactions. तो बिटकॉइन हाल्टिंग एक महत्वपूर्ण घटना है जिसे नए ब्लॉकों के खनन के लिए इनाम 50% कम हो जाता है। जो नए बिटकॉइन आते हैं ना, उसके लिए नया जो ब्लॉक माइन किया गया है, माइनिंग हुई है नए ब्लॉक की, तो उसके अंदर में जो टोटल उसका रिवॉर्ड है वो 50% कम कर दे, मतलब वैल्यू उसकी 50% कम होगी, आप ऐसे समझ सकते हो। ये कब होता है दोस्तों, हर चार साल के अंदर होता है, या आप मान के चलो जब आपका 21 मिलियन ब्लॉक माइन हो जाते हैं उसके बाद में ये बिटकॉइन हाल्विंग जो है दोस्तों की जाती है। ये जो ट्रेडर्स होते हैं ना बिटकॉइन हाल्विंग, वो ट्रेडर्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों। क्यों? Because they effectively reduce the rate at which new bitcoin are created. ठीक है, ये इफेक्ट करता है किसको दोस्तों, इट इफेक्टिवली रिड्यूस, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है 50% उनको कम रिवॉर्ड मिलेगा तो वो उतने एंथुजियास्ट नहीं रहेंगे। इससे क्या होगा, डिमांड सप्लाई आपकी क्या रहेगी दोस्तों, मैच रहेगी और ओवरऑल सप्लाई जो है दोस्तों वो मैनेज रहेगी। अब सोचो ये कुछ कहानी है, ऐसे समझ लो आप, मान के चलो इस साल आम का भाव हो जाए, ठीक है, हजार रुपए किलो। अब अगली साल क्या करेंगे लोग, सब कुछ छोड़ छाड़ के आम की ही खेती करने लग जाएंगे कि भाई हजार रुपए किलो आम बिक रहा है। तो ऐसे में क्या होगा दोस्तों, ठीक है, ऐसे में अगले साल जब आम की फसल होगी तो मार्केट के अंदर में इतने सारे आम हो जाएंगे तो उसकी डिमांड ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, कम, क्योंकि सप्लाई बहुत बढ़ा दी ना, सब डिमांड सप्लाई का गेम है, ठीक है। तो उसको मैनेज अगर रखना है तो फिर अगर अगले साल इतने ज्यादा ट्रेडर, अगर मान लो इतने सारा फार्मर फिर मान लो आम उगाते हैं, तो सरकार क्या कर सकती है कि भाई ठीक है पिछले साल हजार रुपए था एक किलो आम का, बट इस बार हम उसको फिफ्टी कर रहे हैं, मतलब अब की बार तुम्हें सिर्फ पाँच सौ रुपए ही मिलेंगे एक केजी आम पे। नेक्स्ट चार साल के बाद उसको फिर कम कर दिया, उसको ढाई सौ कर दिया। इससे क्या होगा, अब जब वो ढाई सौ पे आ जाएगा तो ग्रोवर सोचेंगे अरे ना यार मजे नहीं है अब थोड़ी ना यार इतना, मतलब ढाई सौ रुपये पे आ गया है, तो वो फिर कम, एक तो एंथुजियास्ट होंगे, ठीक है, साथ साथ में जो डिमांड सप्लाई है वो आपकी मैनेज रहेगी, नहीं तो सब लोग छोड़ छाड़ के इसी काम में नहीं लग जाएंगे। तो उसी के लिए कि ये इंपॉर्टेंट इवेंट होता है जिसको हम बोलते हैं बिटकॉइन हाल्विंग, इसको कहा जाता है। Sir what will be the impact? Impact simple है सर, इसका प्राइस पे इंपैक्ट पड़ता है दोस्तों, ठीक है, इससे आपकी जो टोटल सप्लाई है वो आपकी कम हो जाती है, ये इसका सबसे ज्यादा फायदा है। तो न्यू बिटकॉइन जो होते हैं, जो कितने बिटकॉइन जनरेट होंगे, मैंने आपको बार बार मैं कह रहा हूं कि इससे सब लोग बिटकॉइन माइनिंग करने में नहीं लग जाते, क्योंकि वो फिर जैसे जैसे वो आगे टाइम जाता जाता है, जितने बिटकॉइन हाल्विंग इवेंट होते हैं वैसे वैसे दोस्तों वो लेस रेमुनरेटिव हो जाता है, उसमें उतना पैसा बनता नहीं है लोगों को, और फिर वो उतना शायद उसको नहीं करते हैं, ठीक है। This is the main thing. तो इससे प्राइस इंक्रीज जो है over the period of the time, ठीक है, वो अगर हम बात करें तो प्राइस जो है वो मेंटेन रहता है। बीटीसी का मतलब है बिटकॉइन दोस्तों। It decrease the rate of new bitcoin being generated, जो नए बिटकॉइन बने उनका रेट डिक्रीज हो गया। इससे क्या होगा, it will reduce the supply, supply reduce होगी, it it can lead to the price increase over the time as demand rise. तो जो बिटकॉइन है अगर उसकी सप्लाई कम रहेगी तो वो डिमांड में रहेगा और उसका प्राइस जो है वो धीरे धीरे इंक्रीज होता रहेगा दोस्तों। अब कह रहा sir following the halving bitcoin mining becomes less profitable. जैसा मैंने बताया भाई इस साल तुमने आम के हजार रुपए किलो मिल गया, लेकिन अगले चार साल के बाद बिटकॉइन हाल्विंग, जब आप मैंगो हाल्विंग होगी तो क्या होगा, उसका प्राइस ऑटोमेटिक 50% कम, यानी कि अगले चार साल के बाद वो फिर पांच सौ रुपए में ही बिकेगा किलो, है ना। तो ये होती है आपकी बिटकॉइन हाल्विंग। तो इससे क्या होता है दोस्तों, एक तो प्राइस कंट्रोल रहता है, सप्लाई मैनेजेबल रहती है, सप्लाई ओवर सप्लाई नहीं होती, तो डिमांड सप्लाई मैनेज, वो जो गैप है वो बना, डिमांड सप्लाई का जो मैच है वो बना रहता है, और वो चीजें जो हैं वो मार्केट के अंदर में उसका ओवर सप्लाई ना होने की वजह से उसके प्राइस स्टेबल रहते हैं, नहीं तो प्राइस बहुत ज्यादा गिर जाएंगे। तो इसीलिए किया जाता है दोस्तों। बिटकॉइन की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, तो बिटकॉइन क्या है दोस्तों, देखो आज के टाइम पे तो इसको हम करेंसी नहीं कह सकते, because RBI ना इस बात को मना कर चुका है कि बिटकॉइन जो है वो आपकी करेंसी नहीं है, ठीक है, ये बात समझ में आ रही है।
2009 के अंदर अगर मैं बात करूं दोस्तों तो बिटकॉइन को इंट्रोड्यूस किया था, किसने किया था, ठीक है, कौन था वो बंदा, कहां से बिटकॉइन लेके आया था, इन सब चीजों के बारे में यार किसी को नहीं पता कि कहां से सब किया था और कहां से नहीं किया था। तो किसने किया, कब किया, 2009 में किया, बट कौन था, वैसे बोला ऐसा जाता है नाको, आपका नाकोमोतो सात, सातोशी नाकामोटो नाम का एक आदमी था, उन्होंने डेवलप किया था 2008 में जो फाइनेंशियल क्राइसिस आया था उसके बाद में। उसका पर्पस था कि एक ऐसी डिजिटल करेंसी बना दी जाए जो तुरंत ऑनलाइन लेन देन के अंदर में एक्सेप्टेबल हो। जो फिएट करेंसी होती है हमारी इकोनॉमिक्स में आपने पढ़ी होगी, फिएट करेंसी को रिप्लेस करने के लिए दोस्तों बिटकॉइन ये लेके आए थे। ये एक ओपन सोर्स प्रोटोकॉल होती है, इसको कोई भी सेंट्रल अथॉरिटी इसको कंट्रोल नहीं करती और यही इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। It is not backed by any kind of the physical asset, ठीक है, कोई फिजिकल एसेट नहीं है, कोई सरकार इसको बैक नहीं कर रही, इसीलिए इसका जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है वो बहुत मतलब है ही नहीं। इसीलिए ज़्यादातर अगर आप देखोगे तो आज के टाइम पे जैसे आरबीआई तो बार बार कहता है कि बिटकॉइन जो है वो नहीं है यार, लीगल नहीं है, लीगल नहीं है, हमने बार बार इस बात को कहा है, ठीक है। यही इसका सबसे बड़ा रीजन है दोस्तों। कहाँ से आया, क्यों आया, कुछ नहीं पता दोस्तों। लेकिन इसको बनाया क्यों गया था, इसको बनाया इसीलिए गया था कि जो हमारा ट्रेडिशनल फिएट करेंसी है, जो सौ का नोट निकाल के आप देते हो दोस्तों और कहते हो दो मालबेरो दे दो या दो छोटी गोल्ड दे दो, उसकी जगह बिटकॉइन से ट्रांजेक्शन हो पाए, ठीक है, इसीलिए इसको बनाया गया था आफ्टर 2008 जो फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था उसके बाद। बट इसका अडॉप्शन उस रेट से नहीं हुआ, बहुत सारे गवर्नमेंट ने इसको मना किया है कि नहीं भाई ये ठीक नहीं है, जैसे भारत सरकार, आरबीआई, हम लगातार इसको क्या करते आए हैं दोस्तों, बिटकॉइन को मना करते आए हैं। तो अब तो आप इसको करेंसी भी नहीं कह सकते, पहले जब ये आया था तब इसको डिजिटल करेंसी कहा जाता है, but right now it's not a currency, अब इसको करेंसी आप नहीं कहोगे। दोस्तों आपको मैं बता देना चाहता हूं जो बिटकॉइन है it is based on the blockchain technology. ये जो ब्लॉकचेन जो है ये डिसेंट्रलाइज लेजर के ऊपर में डिपेंडेंट है, ठीक है, ये बहुत एफिशिएंट चीजें हैं। आज ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का देखो बिटकॉइन खराब है, लेकिन बिटकॉइन जिस टेक्नोलॉजी पर आधारित था वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और आज इस ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का कई सरकार, इवन भारत सरकार, बहुत सारे जगहों पर क्या करती है दोस्तों, इस्तेमाल करती है। ब्लॉकचेन जो है it is a shared unchangeable ledger that simplify transaction recording and asset tracking within a business network. बहुत इंपॉर्टेंट बात है, देखिए समझिए, ब्लॉकचेन एक साझा अपरिवर्तनीय बही खाते के रूप में कार्य करता है जो एक व्यावसायिक नेटवर्क के भीतर लेन देन की रिकॉर्डिंग रखने और परिसंपत्तिक ट्रैकिंग को सफल बनाता है। ठीक है, कहां से ये बिटकॉइन कहां से ओरिजिनेट हुआ, कहां जा रहा है, ये सारी चीजें करता है दोस्तों। अब बिटकॉइन के माध्यम से ना केवल आप करेंसी दोस्तों, बल्कि बहुत सारी बाकी चीजों को भी जो है इससे आप एक्सचेंज कर सकते हो। जैसे अगर हम बात करें house, car, cash, intangible ones like intellectual property, patent, copyright and branding, तो बहुत सारी चीजें हो सकती है दोस्तों। ठीक है, आप चाहो तो इसका कंपैरिजन गूगल डॉक्यूमेंट से कर सकते हो। In a similar way, it uh, sharing to the document with a group instead of duplicating the transferring it, the document is distributed. होता नहीं है, आप गूगल डॉक्स में क्या करते हो आप दोस्तों, ठीक है, आपने एक गूगल डॉक्यूमेंट बना लिया, ठीक है, उसका लिंक जो है आपने शेयर कर दिया सबके पास में, तो सब उसी डॉक्यूमेंट को एक्सेस कर लेते हैं instead of making it again and again. तो कुछ इसी प्रकार का है दोस्तों आपका क्या, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। ये बात आपको समझ में आई? जल्दी से आप बताइए मुझे दोस्तों, यहां तक आप बताइए मुझे, किसी को कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम अगर आ रही है तो आप मुझे बताइए। Now let's move to the next topic. तो ये पहला टॉपिक था ब्लॉकचेन हाल्विंग, इंपॉर्टेंट टर्म है यार, पूछी जा सकती है, ठीक है। चलिए सेकंड बात करते हैं दोस्तों, आपको पता नहीं याद है नहीं है, जब मैं पहले पढ़ाता था तो मैंने एक टर्म बताई थी आपको, रैट होल माइनिंग, ठीक है, we discussed about this thing, rat hole mining के बारे में हमने बात की थी ना। What is this rat hole mining, आज मैं आपको डिस्कस करता हूं, बताता हूं। देखो दोस्तों क्या होता है, कई बार जैसे झारखंड और छत्तीसगढ़ का एरिया है, उसमें तो क्या होता है ना, एक मान लो एक एरिया है, एक जगह है, ठीक है, जिसको हम गोंडवाना रॉक सिस्टम बोलते हैं, वहां पे बहुत भारी मात्रा के अंदर में कोयला है। तो यूजुअली क्या होता है, बड़ी जो भारी कंपनियां होती हैं कोल माइनिंग वाली, उनको वो दे दिया जाता है। जैसे इंडिया में कोल, कोल इंडिया मान लो, तो उनको उसके टेंडर दे दिए जाते हैं, ब्लॉक उनको लोकेट कर दिया जाता है और वो लार्ज स्केल पे बड़े कमर्शियल लेवल पे वहां से कोयला निकालते हैं। लेकिन समझो अगर ऐसा ना हो तो, मतलब कोयला हो लेकिन छोटे छोटे ब्लॉक्स के अंदर में हो, ठीक है, कहीं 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 कहीं, और वो जो छोटे छोटे ब्लॉक्स के अंदर में है, अगर वहां से इंडिविजुअल लेवल पे अगर आप कोयला निकाला जाए, ठीक है, आप जमीन खोदो और कोयला निकालो, that is known as rat hole mining, उसको रैट होल माइनिंग कहते हैं। दैट मीन्स बड़े कमर्शियल स्केल पे ना हो, किसी बड़ी कंपनी के द्वारा ना हो, इंडिविजुअल लेवल पर लोग जो हैं वो कोयला निकाल रहे हो। नागालैंड के अंदर में कुछ ऐसा ही हो रहा है दोस्तों। नागालैंड के अंदर में अभी रिसेंटली हुआ क्या है कि कुछ लोग जो है वो ब्लैक रैट होल माइनिंग के द्वारा कोयला निकाल रहे थे, ठीक है, वॉल कोलैप्स कर गई, वो गिर गई वॉल और उनकी डेथ हो गई। अब सरकार पे प्रेशर आ रहा है कि भैया ऐसे तो मुश्किल हो जाएगी, ऐसे तो सब रैट होल माइनिंग कर रहे हैं और उसकी वजह से क्या होगा, बहुत सारा दिक्कत आ जाएगी, लोग मर रहे हैं, तो इसको आप क्या करो, रेगुलराइज करो, इसको आप रेगुलेट करो, क्योंकि इस पे कोई नियम कानून ऑल्दो है बट वो उतने इफेक्टिवली लागू नहीं हो पा रहे हैं। तो उस पर पता चला है दोस्तों कि सरकार इनको रेगुलेट तो करे, लेकिन सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो है आर्टिकल 371। अभी आर्टिकल 371 ए क्या है दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं। जब नागालैंड भारत का हिस्सा बना, कॉन्स्टिट्यूशनली जो भारत का हिस्सा बना 1962 में, तो उस टाइम यार देखो भारत की विभिन्नता, भारत की डाइवर्सिटी, एकता, भारत की जो अखंडता, एकता है, ठीक, भारत की जो डाइवर्सिटी है सॉरी, उसको ध्यान में रखते हुए हमने पूरे भारत को एक तो बना दिया, लेकिन दोस्तों भारत की जो पहचान थी वो क्या है दोस्तों, भारत की पहचान है उसकी डाइवर्सिटी। उस डाइवर्सिटी को मेंटेन करने के लिए डिसाइड किया गया कि भाई ऑल्दो हम एक भारत तो बना रहे हैं, लेकिन भारत के ये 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 जगह हैं, अलग अलग राज्य हैं, इनकी आइडेंटिटी, इनके कल्चर को हमें प्रोटेक्ट करना है। तो अगर आप इनकी आइडेंटिटी और कल्चर को प्रोटेक्ट करना चाहते हो तो you have to give them certain rights. उनको आपको और इंडिविजुअल बेसिस पे आपको उनको राइट्स देने पड़ेंगे, और वो राइट्स आप उनको दोगे तभी उनका जो कल्चर और वो सारी चीज़ें हैं वो उनको प्रोटेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों संविधान के अंदर में एक आर्टिकल ऐड हुआ, आर्टिकल 371 ए, जिसके तहत में नागालैंड को कुछ विशेष अधिकार दिए। उसमें एक अधिकार पता है क्या है दोस्तों, वो ये है कि जो नागालैंड की जमीन जो होगी ना, वो नागालैंड के लोगों के द्वारा ओन होगी। नागालैंड के लोग उस जमीन के मालिक होंगे, ना कि सरकार। तो अब होता क्या है दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि मान लो कोई बड़ा कमर्शियल लेवल पे कोई सरकार को प्रोजेक्ट चलाना है, although that project is developmental project, सरकार नहीं चला पाती। वाई सो? लोग देने अपनी जमीन नहीं देते और सरकार जमीन उनकी एक्वायर कर नहीं सकती है because it's not written in the article 371 A, वो प्रोटेक्टेड है, है ना। सेम चीज हो रही है दोस्तों एक कोयले की रैट होल माइनिंग। अगर रैट होल माइनिंग को आपको रेगुलेट करना है तो government must take the control of these land, और वो हो नहीं पाता, ठीक है, क्योंकि आर्टिकल तीन सौ सब, थ्री सेवेंटी वन के तहत में प्रोटेक्टेड है। That is the main issue जिसकी वजह से सारी प्रॉब्लम जो है वो आ रही है, और उसी प्रॉब्लम के चलते ये आर्टिकल जो है आया कि रैट होल माइनिंग को रेगुलेट करने में जो सबसे बड़ी बाधा है वो बाधा क्या बन रहा है दोस्तों, आर्टिकल 371 ए। तो यही टॉपिक है दोस्तों हमारा, The Hindu में आया हुआ टॉपिक है, coal mining regulation hit article 371 A wall in the Nagaland. चलिए जीएस पेपर 2 governance constitution and polity discuss करते हैं। आर्टिकल 371 A of the constitution of India, it has been the major hurdle in the Nagaland government effort to regulate small scale illegal. यार ध्यान समझिएगा, स्मॉल स्केल लिखा हुआ है, साथ साथ इलीगल भी लिखा हुआ है। ऑल्दो ऐसा नहीं कि रैट होल माइनिंग लीगल नहीं है, ठीक है, वो लीगल भी है वहां पे कुछ हद तक, बट फिर भी कुछ लोग इलीगली जो है, आप जब रैट होल माइनिंग करते हो ना तो आपको कई सारे क्लियरेंस लेने पड़ते हैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से और भी, लेकिन जो लोग वो नहीं लेते, मान लो क्लियरेंस नहीं लेते और अपनी मर्जी से खुदाई करने लग जाते हैं, फिर वो दैट बिकम्स इलीगल माइनिंग। तो अगर इसको रेगुलेट करने में सबसे बड़ी बाधा आ रही है आर्टिकल 371 A. State government has been under pressure to regulate the coal mining activity after 6 miner died in explosion in a rat hole mining, है ना। बताया ना मैंने अभी आपको दोस्तों हुआ क्या है, ये आप समझिए। वोखा डिस्ट्रिक्ट के अंदर में एक ब्लास्ट के अंदर में 6 माइनर की जान चली गई, रैट होल माइनिंग से वो माइनिंग कर रहे थे, उसकी वजह से स्टेट गवर्नमेंट पे प्रेशर आ गया कि भैया इसको रेगुलेट करो, ऐसे अगर चलता रहा तो लोग मरते रहेंगे। अब वो कह रहे हैं कि यार इसमें सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो आर्टिकल 371 ए है। क्या है दोस्तों आर्टिकल 371? देखो आर्टिकल 371 ए क्या है मैं आपको बता दूं। पहले नागालैंड नहीं था, पहले नागा हिल और आपका दोस्तों ह्वेनसांग एरिया था, ये भारत का हिस्सा बने, स्टेटहुड का दर्जा मिला। थर्टीन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1962 के माध्यम से इनको इंडियन यूनिट, यूनियन के अंदर में ऐड किया गया। भाई तभी हमने एक आर्टिकल जोड़ा कि आर्टिकल 371 ए जो है हम संविधान के अंदर में 21वें भाग के अंदर में हमने ऐड कर दिया दोस्तों। क्यों ऐड कर दिया? क्योंकि जरूरत थी दोस्तों, नागालैंड जो अभी अभी भारत में बना है, मिला है, भाई उसके कुछ स्पेशल प्रोविजन है, उसके कुछ विशेष चीजें हैं, उसकी जो डाइवर्सिटी है उसको प्रोटेक्ट करना है। इसीलिए दोस्तों ये स्पेशल प्रोविजन जो है नागालैंड को देने के लिए इसको ऐड किया गया। अब इसमें क्या प्रोविजन ऐड हुए? पहला हुआ क्या कि despite the constitution no parliament act concerning this following will act on the Nagaland. भाई ये जो कानून है इनसे संबंधित भले ही पार्लियामेंट कुछ भी नियम बना दे, लेकिन वो नागालैंड पर लागू नहीं होंगे अनटिल और अनलेस नागालैंड की जो स्टेट असेंबली है, वहां की जो विधानसभा है, वो उनको पास नहीं करती, तब तक ये पार्लियामेंट द्वारा बनाए गए कानून नागालैंड पर लागू नहीं होंगे। किन किन मामलों में? सबसे पहले रिलीजियस और social practice of the Naga. मान लो नागा पीपल की कोई रिलीजियस प्रैक्टिस है, कोई सोशल प्रैक्टिस है, तो उनके ऊपर अगर पार्लियामेंट ने कोई कानून बनाया है तो इल है, उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा अनटिल और अनलेस नागालैंड की असेंबली उसको ना मान ले। दूसरा, अब मान लो नागालैंड के लोग हैं, उनके कोई कस्टमरी लॉ है, कोई नियम है, कानून है जिसको वो मानते हैं, ठीक है, कोई प्रोसीजर है जिसको वो मानते हैं, जानते हैं, तो आप उसको नहीं बदल सकते पार्लियामेंट के कानून से दोस्तों अनटिल और अनलेस नागालैंड की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो उसको मान्यता ना दे दे। Ownership and transfer of lands and its resources, भूमि और उनके संसाधनों का स्वामित्व और हस्तांतरण, ठीक है, उनकी जो लैंड है वो नागालैंड के लोगों की रहेगी दोस्तों, सरकार उसकी लैंड का मालिक नहीं है। Administration of civil and criminal justice based on the Naga customary law. अब भाई इन लोगों का अपना खुद का सिस्टम है, सिविल लॉ, क्रिमिनल लॉ, ठीक है, इनका खुद का भी है, तो उसके अंदर में पार्लियामेंट जो है इंटरफेयर नहीं करेगा अनटिल और अनलेस उस कानून को स्टेट असेंबली के द्वारा कानून बना के एंडोर्स ना किया जाए, ठीक है। Now what is the significance of article 371 A? अब सोचो नागालैंड के पर्सपेक्टिव से सोचो, मैंने आपको बताया भारत में यार विविधता बहुत है, भारत में अलग-अलग प्रकार के लोग रहते हैं, उनके अलग-अलग प्रकार की रीतियां हैं, प्रथाएं हैं, अलग-अलग प्रकार के कस्टम हैं, है ना। अब अगर आप उन चीज़ों को प्रोटेक्ट करना चाहते हो तो मान लो दिल्ली के अंदर में बैठ के कोई कानून बनता है तो जाहिर सी बात है हो सकता है वो सबके ऊपर में अगर हम उसको इंप्लीमेंट करें तो कुछ लोगों के साथ इनजस्टिस हो जाएगा। बस उसी डाइवर्सिटी, उसी विभिन्नता, उसी चीज को प्रोटेक्ट करने के लिए दोस्तों आर्टिकल 371, 370 ए को इंट्रोड्यूस किया गया था। ये बात आप समझ में आ रही हो? समझ में आ रही है दोस्तों? It is a, it is considered a crucial tool in safeguarding the collective rights of the Nagas. Naga जो लोग हैं उनके कलेक्टिव राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए दोस्तों इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। ये जो आर्टिकल है it's not only as a constitutional right and legal mechanism but also reflect as a reflection of the people's will in the political arena.
समझ में आई बात दोस्तों? कैसे आप कहोगे सर लोगों की इच्छा को कैसे दर्शाएगा? अब मान लो कल को पार्लियामेंट कोई कानून बनाती है और अगर वहां की स्टेट असेंबली भी उस कानून को अडॉप्ट कर लेती है तो ये लोगों की विल को दिखाएगा कि नहीं दिखाएगा कि हाँ यहाँ के लोग भी ये चाहते हैं। तो ये इसकी ब्रॉडर सिग्निफिकेंस है, इसका ब्रॉडर सेंस है दोस्तों, ठीक है। लेकिन दोस्तों कहीं कहीं पर इसका क्रिटिसिज्म भी है। क्रिटिसिज्म क्या है दोस्तों? दोस्तों क्रिटिसिज्म ये है कि कह रहे हैं कि ये स्टेट की ही प्रोग्रेस में एक बड़ा बाधक बन गया है। कैसे बाधक बन गया है सर? बाधक ऐसे बन गया है दोस्तों कि आर्टिकल 371 ए के तहत में जो यहाँ की जमीन है, यहाँ के जो रिसोर्सेज हैं, उनके मालिक जो है यहाँ के खुद के लोग हैं, ना कि गवर्नमेंट, है ना। इसी की वजह से क्या हो रहा है दोस्तों, जब भी कोई प्रोजेक्ट यहाँ पे इंप्लीमेंट करने की बात होती है तो यहाँ के जो लोग हैं उसको रेजिस्ट करने लग जाते हैं कि नहीं भाई हम नहीं करने देंगे इसको, ठीक है। That is the biggest problem here, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है यहाँ पे, ठीक है। Now what is the rat hole mining, मैं आपको बता चुका हूं दोस्तों। नागालैंड के अंदर में भरपूर मात्रा के अंदर में कोल रिजर्व है, लेकिन वो सारा का सारा कोल रिजर्व एक साथ नहीं है, ठीक है। So it is not economical, ठीक है, कि उसको सारे को आप निकाल लो, एक बड़ी कंपनी, बड़ी कंपनी उसको नहीं निकालेगी, ठीक है। दूसरा आर्टिकल 371 ए है, वहां पे ट्राइबल राइट्स भी हैं, तो बड़ी कंपनी आना मतलब असंभव है, ऑलमोस्ट असंभव है। तो ऐसी में क्या करोगे आप, ऐसे में यही होगा, ठीक है, आप छोटी छोटी बड़े कंपनी को नहीं दोगे, बट छोटी छोटी कंपनियां और इंडिविजुअल लेवल पर लोग कोयला निकाल लेंगे और बेचेंगे। ये इनएफिशिएंट होगा, इससे प्रॉब्लम भी रहेगी, एनवायरमेंटल इंपैक्ट इसके रहेंगे और इसके प्रॉब्लम भी 50 तरीके की होंगी, ठीक है। अब ये छोटे छोटे लेवल पर जो कोयला निकालते हैं इसी को हम रैट होल माइनिंग कहते हैं। So despite possessing 492.68 million ton of coal reserve, according to the Nagaland Geology and Mining Department, the resource is scattered and inconsistent. समझ रहे हो, संसाधन जो है ना पूरा ये बिखरा हुआ है, बिखरे होने के साथ साथ ये असंगत भी है, ठीक है। आप, आप देखोगे इतने बड़े नागालैंड के अंदर में ना छोटे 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 कोल ब्लॉक के हिस्से हैं, अब उनको आप एक साथ नहीं निकाल सकते, it become it's it's a very difficult thing, है ना। This dispersion makes large scale and coordinated mining operation impractical. इससे क्या होता है दोस्तों, ये लगभग लगभग ये खनन जो है ये अव्यवहारिक बन जाता है। So consequently Nagaland coal mining policy जो है it establish in 2006, it permit the use of rat hole mining method. इसलिए उन्होंने कहा कि चलो ठीक है, आप रैट होल माइनिंग मेथड जो है उसके हिसाब से करो, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया। Now what is the challenge, मैं आपको बता चुका हूं। इसमें क्या होता है, बड़ी कंपनी को नहीं दे सकते, आपको स्मॉल पॉकेट डिपॉजिट लाइसेंस जो है वो देने पड़ते हैं, ठीक है, या तो इंडिविजुअल लैंड ओनर को दो, ठीक है, जो रैट होल माइनिंग करते हैं, बड़ी कंपनियों को नहीं दे सकते तुम इसमें लाइसेंस, है ना। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है दोस्तों। लेकिन जब रैट होल माइनिंग भी आप करते हो, इस रैट होल समझ रहे हो, चूहा अपनी घुर खोद लेता है, ये वही है। अब इसमें दिक्कत क्या है दोस्तों, यहां पर भी आपको ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, एनवायरमेंटल डिपार्टमेंट, उनकी क्लियरेंस लेनी पड़ती है। कई बार क्या करते हैं लोग ही क्लियरेंस नहीं लेते तो वो फिर इलीगल हो जाती है। अगर कोई क्लियरेंस लेके कर रहा है तो ओके, कोई प्रॉब्लम थोड़ी ना है, है ना। अब लोगों का ना यहाँ पे रोजगार चलता है, बहुत सारे लोग जो इसी चीज पे इसी पे डिपेंडेंट है। Residents rely on the illegal mining for livelihood, highlighting the needs of the education and education और इट्स नेगेटिव इम्पैक्ट। अब लोग यहाँ पे इस पे निर्भर हैं यार, यहाँ के निवासी, उनकी आजीविका ना इसी खनन पर चलती है, इसी से करते हैं। तो अब देखो, अगर आप सही में इसको एलिमिनेट करना चाहते हो या कुछ, तो आप सीधा लोगों की नहीं कह सकते हम इसको बंद कर रहे हैं, लेकिन लोगों की आजीविका जुड़ी है यार। अगर आपको ऐसा कुछ करना भी है तो you have to like create awareness about this. आपको बताना पड़ेगा कि रैट होल माइनिंग कैसे गलत है, और फिर लोग वॉलेंटरी उसको छोड़े, that will be good, that will be great. अगर आप खुद से ज़बरदस्ती कराते हो दैट विल बी मतलब very negative, it will it will मतलब उससे नेगेटिव इंपैक्ट बहुत ज़्यादा आएंगे, है ना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बट इससे पहले मैं आपसे पूछूंगा, समझ में आ गया आप बताइए मुझे। अरे रैट होल का मतलब रैट होल ही है, रैट मतलब चूहा, होल मतलब वो जो अपना घर बनाता है छेद करके, ठीक है, that is rat hole mining. और क्या होगा बताओ? आप हिंदी में कह रहे हो कि रैट होल का मतलब, हिंदी में भी इसको रैट होल ही कहते हैं, ठीक है, चूहिया छेद माइनिंग नहीं कहेंगे, रैट होल ही बोल देंगे इसको, ठीक है। फूल कुमारी, ओहो शिल्पा, अभी तो बताया रैट होल माइनिंग क्या होती है। रैट होल माइनिंग का सिंपल मतलब है कि अगर मैं इंडिविजुअल लेवल पे मेरी जमीन के अंदर में कोयला है, मैं बड़ी कंपनी को ना देके मैं खुद ही खुदाई करने लग जाऊं, वहां पे छोटे मोटे मेरे पास जो भी रूडिमेंट्री इक्विपमेंट्स है मैं खुद खुदाई करने लग जाऊं कि हाँ भाई हटा, कंपनी की जरूरत नहीं है, मैं कस्सी लेके लग जाऊं कि मैं कोयला निकालूंगा और बेचूंगा। तो जब इस इंडिविजुअल लेवल पे माइनिंग होती है that is rat hole mining. मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बना रहा था, शॉर्ट वीडियो बनाया था मैंने रैट होल माइनिंग का। चलिए अब आते हैं दोस्तों इस वर्टिकल डिवॉल्यूशन की बात पे। यार देखो, भारत के अंदर में कई सारे स्टेट ऐसे हैं जो केंद्र सरकार से बड़े नाराज हैं। इनफैक्ट कई राज्य तो ऐसे हैं उन्होंने केंद्र सरकार के खिलाफ प्रदर्शन भी किया था, जिसमें कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु जो हैं वो सबसे आगे हैं। उनका मानना है कि सरकार जो है, केंद्र सरकार जो है उनके साथ में भेदभाव करती है, रेवेन्यू शेयरिंग के अंदर हो या किसी वे में भी हो, सरकार उनके साथ क्या करती है, भेदभाव करती है। चलिए इस मुद्दे पे पढ़ते हैं, are the state getting funds they are entitled from the centre? क्या स्टेट्स को पैसा मिल रहा है जो उनको मिलना चाहिए, जो हक है उनका क्या मिल रहा है उनको? इसी मुद्दे पे पढ़ते हैं जीएस पेपर तीन इंडियन इकोनॉमी, ठीक है, जीएस पेपर तीन इंडियन इकोनॉमी, इससे हम थोड़ा समझने का प्रयास करते हैं। अभी हुआ क्या है दोस्तों, आप यहां पे इस पिक्चर में देख रहे हो, देखो पंजाब, ठीक है, केरल, और ये बेसिकली पंजाब, ये केरल से है क्या? हाँ केरल, ये केरल के नहीं है, मेरे को दिखना दिखने में भी दिक्कत आ रही है, ठीक है, कर्नाटक, तमिलनाडु से नहीं है अभी इस यहाँ पे कोई भी, ठीक है। तो ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे अभी, पता है, दिल्ली के अंदर में जंतर मंतर पे या पता नहीं कहाँ पे आके बैठ गए थे। उनका कहना था कि केंद्र सरकार हमें जो पैसा है वो दे नहीं रही। मैं आपको एक देखो चीज़ें समझाता हूँ, थोड़ा समझना इस बात को। देखो यहाँ पे बैठी है हमारी केंद्र सरकार, ये है हमारी यूनियन गवर्नमेंट। अब आपको पता है दोस्तों इस यूनियन गवर्नमेंट के नीचे बहुत सारे स्टेट्स हैं, है कि नहीं है बताओ? We have different states. पहला स्टेट, ठीक है, यहाँ पे एक दूसरा स्टेट, फिर ये तीसरा स्टेट, फिर ये चौथा स्टेट, फिर ये पांचवा स्टेट, ऐसे करके बहुत सारे स्टेट हैं, ठीक है। आपको पता है सरकार टैक्स कलेक्ट करती है, कर, सबको पता है ना, सरकार क्या करती है? टैक्स कलेक्ट करती है। और ये टैक्स का सरकार क्या करती है? केंद्र सरकार टैक्स कलेक्ट करती है और ये जो टैक्स का पैसा है ये बांटा जाता है किसके बीच में? राज्यों के बीच में। इसको बोलते हैं हम टैक्स डिवॉल्यूशन। केंद्र सरकार जो है टैक्स में कुछ पैसा रिसीव करती है और उस पैसे को वो बाकी लोगों के साथ में बांटती है, बाकी लोग मतलब स्टेट्स के साथ में, ठीक है। अब ध्यान से समझना, यूनियन गवर्नमेंट से, केंद्र सरकार से जो पैसा इधर आता है उसको बोलते हैं हम वर्टिकल डिवॉल्यूशन। समझे आप? वर्टिकली आ रहा है, वर्टिकल डिवॉल्यूशन, ठीक है। अब वर्टिकल डिवोल्यूशन का मतलब है यूनियन गवर्नमेंट से स्टेट के पास आ गया, लेकिन किस स्टेट को कितना गया, इसको कितना गया, इसको कितना दिया, इसको कितना दिया, इसको कितना दिया, इसको कितना दिया, है ना। ये जो चीज है इसको हम बोलते हैं दोस्तों दैट इज हॉरिजॉन्टल डिवोल्यूशन। समझे बात को? सो वर्टिकल डिवोल्यूशन और हॉरिजॉन्टल डिवोल्यूशन, ठीक है। होता क्या है दोस्तों, कुछ कर ऐसे होते हैं जो सीधा केंद्र सरकार के पास जाते हैं और केंद्र सरकार को उसमें से पैसा ऐसे देना पड़ता है राज्यों को, वर्टिकली एंड हॉरिजॉन्टली उसको डिवॉल्व करना पड़ता है, ठीक है। अब ये केंद्र सरकार करती कैसे है दोस्तों, इसके लिए हमारा आर्टिकल 280 ने प्रावधान बताया है। क्या दोस्तों, इसके लिए एक फाइनेंस कमीशन बनता है। हर पांच साल के बाद में हमारे देश के जो राष्ट्रपति हैं ना, प्रेसिडेंट, वो इस कमीशन को बनाते हैं और उसको काम सौंपते हैं कि भैया आप एक काम कीजिए, आप नई रिकमेंडेशन बनाइए, तरीका सेट कीजिए कि किस प्रकार से इस टैक्स के पैसे का बंटवारा किया जाए। कौन करता है काम? राष्ट्रपति बनाता है हर पांच साल में। अब ये जो फाइनेंस कमीशन होता है इसको कुछ टर्म्स दी जाती है, मतलब टर्म्स का मतलब है इनको कुछ पहले गवर्नमेंट इंस्ट्रक्शन दे देगी कि ऐसे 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 करके तुम्हें करना है, और फिर ये बैठ के अपना पूरा कैलकुलेशन गणित बिठाता है और सारे राज्यों को कितना पैसा जाएगा केंद्र से इधर, ये सारा हिसाब किताब ये लगाता है और ये अपनी रिकमेंडेशन देता है और वो रिकमेंडेशन जो है फिर गवर्नमेंट के पास जाती है।
सरकार के पास। फिर उसी हिसाब से सरकार जो है वो टैक्स को डिवॉल्व करती है, हॉरिजॉन्टली भी और वर्टिकली भी। सदर्न स्टेट जो हैं, दक्षिणी स्टेट जो हैं, उनको इससे प्रॉब्लम है। उनको प्रॉब्लम है पहली तो वर्टिकल डिवॉल्यूशन से, कि सरकार जो है, केंद्र सरकार जो अमाउंट में टैक्स का पैसा उसके पास आता है और जो उसको स्टेट को देना चाहिए वो नहीं देती है। वर्टिकल डिवॉल्यूशन में जो सबसे बड़े मुद्दे हैं वो है सेस और सरचार्ज। सेस और सरचार्ज क्या होता है? ये टैक्स के ऊपर टैक्स होता है, और सेस और सरचार्ज का जो पैसा होता है ये सिर्फ केंद्र सरकार रखती है, इसको पैसे को वो राज्यों की तरफ नहीं बांटती। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो मेनली जो सदर्न स्टेट कहूं या मैं नॉन बीजेपी रूल्ड स्टेट कहूं, उनके आंखों में खटकता है ये पैसा। जैसे सरकार जो है वो रोड डेवलपमेंट सेस ले लेती है, एग्रीकल्चर सेस ले लेती है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस ले लेती है, एजुकेशन सेस ले लेती है केंद्र सरकार, और वो जो सेस का पैसा है दोस्तों वो ये नहीं बांटती राज्यों के साथ। पहली तो दिक्कत ये है। दूसरी दिक्कत है कि जो सरकार हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन करती है, एक राज्य को इतना दूसरे को इतना, तो इनका मानना है कि इनमें भी दक्षिण के राज्यों को पैसा कम मिलता है, बिहार को पैसा ज़्यादा मिलेगा, यूपी को ज़्यादा मिलेगा, एमपी को ज़्यादा मिलेगा, इधर नॉर्दर्न स्टेट्स को पैसा ज़्यादा मिलता है, इनका ये मानना है। और उसी के खिलाफ दोस्तों ये प्रोटेस्ट कर रहे थे। ठीक है, बिहार को तो वैसे भी ज़्यादा पैसा मिलना ही चाहिए यार, और क्यों? क्योंकि सबसे गरीब राज्य है, उसको पैसा नहीं दोगे तो वो डेवलप कैसे करेगा। लेकिन इनको लगता है कि इन्होंने, क्योंकि पॉपुलेशन कंट्रोल इन्होंने सबसे अच्छे से की है, ठीक है, तो इनको लगता है कि सदर्न स्टेट्स को पनिश किया जा रहा है दोस्तों केंद्र सरकार के द्वारा, क्योंकि इन्होंने अपनी पॉपुलेशन कंट्रोल करके और एक ग्रोथ जो नेशनल पर्सपेक्टिव है उसमें कंट्रीब्यूट किया है। एंड दैट्स वाई उसी डिसकंटेंट को लेके दोस्तों ये कहाँ बैठे हैं, हड़ताल कर रहे हैं। ठीक है, अब उसी प्रॉब्लम का समाधान जो है क्या होगा क्या नहीं होगा, क्या वो सब चीजें आप इस आर्टिकल में देखोगे। तो recent agitation by the government of Kerala and Karnataka and the supreme and the support extended by the several state government, कौन किसने दिए? दिल्ली केजरीवाल साहब पहुंचे हैं और वो पंजाब वाले आ गए हैं, गुरु क्या नाम है उनका मेरे को याद नहीं है, ठीक है, तो वो यहाँ पे पहुंच गए हैं दोस्तों यहाँ पे। तो ये बताता है कि किस प्रकार से जो हमारा फेडरल, फिस्कल फेडरलिज्म है उसमें थोड़ी सी गड़बड़ चल रही है या कुछ लोग जो है उससे संतुष्ट नहीं है। So the recent agitation by the government of Kerala and Karnataka and the support extended by the several state government having highlighted many disquieting issues in the practice of fiscal federalism in India. Kerala और कर्नाटकों की सरकार ने हालिया आंदोलन के अंदर जो कई राज्यों के द्वारा किए गए समर्थन के बाद समर्थन के ने भारत के राजकोषीय संघवाद के अभ्यास में कई परेशान करने वाले मुद्दों को यहां पे क्या किया है, उजागर किया। ये बात आपको समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, डिटेल्स के बारे में देख लेते हैं। गिवन these concerning trend, अब इन चीजों को ध्यान में रखते हुए सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन जो है उनको काम दिया गया था कि आप एक नई अप्रोच देखो भाई, क्योंकि ये लोग तो जो है सेटिस्फाई नहीं हो रहे, इनमें डिस, डिसकंटेंट आ रहा है, या कोई भी अगर मान लो चीज गड़बड़ भी है तो आप एक नया तरीका बताओ, एक नई अप्रोच बताओ कि किस प्रकार से ये जो Growing disparity in resource allocation केंद्र सरकार और राज्य सरकार, horizontal as well as vertical distribution के अंदर में जो इनइक्वालिटी है इसको कैसे ठीक किया जाए। आप मेरी बात समझे? अब ये मत कहना सर ये क्या होता है, वर्टिकल इनइक्वालिटी फूल और हॉरिजॉन्टल दोनों चीज मैंने बता दी है, क्षैतिज असमानता और आपकी हॉरिजॉन्टल। अब यहां पे मैंने यही चीज समझाई है, केंद्र सारे राज्यों को कितना पैसा देती है, वर्टिकल डिवोल्यूशन। अब एक राज्य से दूसरे को इनको कितना मिला, दैट इज हॉरिजॉन्टल। तो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर में जो डिस्पैरिटी है उसको कैसे ठीक किया जाए, उसके डिसकंटेंट, उसकी जो टेंशन है उसको बढ़ता देख में दोस्तों अभी सिक्सटींथ फाइनेंस कमीशन को एक काम सौंपा गया कि तुम ही बता दो महाराज कैसे करना है, ठीक है। Specifically within vertical devolution two trouble issued demand immediate attention. कह रहा कि अगर हम वर्टिकल डिवोल्यूशन की बात करें तो वहां पे दो बड़े मुद्दे हैं दोस्तों जिसकी जो है शिकायत हुई है, जिनके ऊपर अभी बातचीत करनी है। पहला क्या है, the government has increased, increasingly chosen to exclude the growing portion of the tax revenue from the pool of the funds shared with the state. राज्य केंद्र सरकार क्या कर रही है, लगातार उन टैक्सेस को बढ़ा रही है, सरचार्ज लगा रही है, ड्यूटीज लगा रही है। क्यों लगा रही है? क्योंकि वो राज्यों के साथ उसको शेयर नहीं करना, इसलिए जानबूझ के सरकार लगातार सेस और सरचार्ज को इंक्रीज कर रही है, बिकॉज सेस और सरचार्ज को आपको राज्य सरकार के साथ में साझा नहीं करना पड़ता। सेकंड क्या है दोस्तों, यहाँ पे central government has also failed to fully comply with recommendation of previous finance commission. इससे पहले जो वित्त आयोग बने थे, फाइनेंस कमीशन बने थे, उन्होंने भी अपनी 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 कुछ कुछ रिकमेंडेशन दी थी और हमारी जो सरकार है वो असफल रही थी उन रिकमेंडेशन को पूरी तरीके से इंप्लीमेंट करने में दोस्तों, ठीक है। अब ये एक बड़ा मुद्दा है, shrinking of the divisible pool of the taxes, ये मैं आपको बता ही चुका हूं दोस्तों। देखो होता क्या है, केंद्र सरकार कुछ टैक्स वसूल करती है और वो जो टैक्स का टोटल पैसा आता है उनको राज्यों से बांटना पड़ता है, ठीक है। अब वो अलग-अलग फाइनेंस कमीशन है, कोई कहता है कि भाई 42%, 43%, मान लो 100% अगर आया है केंद्र के पास, ठीक है, तो उसका 42% हिस्सा राज्यों में बंटना चाहिए और बाकी का जो 58% है वो केंद्र अपने पास रखेगा, ठीक है। ये काम होता है फाइनेंस कमीशन का। अभी शायद 41 पॉइंट समथिंग है, मुझे एग्जैक्ट नंबर याद नहीं है, बट इनका कहना है कि जो नेट डिविजिबल पूल और नेट प्रोसीड है, ठीक है, वो पोर्शन टैक्स का जो राज्यों के साथ बंटना चाहिए, सरकार उसको भी लगातार कम करती जा रही है। द नेट डिविजिबल पूल और net proceed is a portion of the total tax revenue allotted by the central government to the state determined by each finance commission. शुद्ध विभाजित पूल या शुद्ध आय, ये वो अमाउंट है जिसमें से केंद्र को पैसा राज्यों को देना ही देना है। ये बात आप नहीं समझ पा रहे हो।
ऑल यूनियन टैक्स, जितने भी केंद्र सरकार के टैक्स होते हैं वो सब के सब इस नेट प्रोसीड में आते हैं, कुछ को हटा के, ठीक है, कुछ को हटा के, जैसे कुछ वो चीजें हैं जो संविधान के आर्टिकल 270 और 271 में लिखी हुई हैं। अब इसमें से कौन सी चीज नहीं आती दोस्तों? जो नेट वाला है ना ये शुद्ध, इसमें ये चीजें नहीं आती। पहली बात तो सेस नहीं आता और दूसरी चीज इसमें सरचार्ज शामिल नहीं होता। मतलब अगर सेस और सरचार्ज केंद्र सरकार लगा के, जैसे रोड डेवलपमेंट सेस, ठीक है, एजुकेशन सरचार्ज या कुछ भी है, तो वो शेयर नहीं करना, बाकी जो टैक्स है उसका पैसा शेयर करना पड़ता है। अब केंद्र सरकार भी शानी हो रही है, उसने कहा ठीक है मैं सरचार्ज और सेस का पैसा बढ़ा लेती हूँ, ठीक है, बट वैसे ही प्रॉब्लम है, ये गलत चीज है, ठीक है, लेकिन की जा रही है, सरकार कर रही है ना। Cess, surcharge and GST. GST इसीलिए लेके आए थे 2017 के अंदर में ताकि भारत के अंदर में जो इनडायरेक्ट टैक्सेशन है वो आसान बने। अब ठीक है, आसान तो बना दिया, जीएसटी आप ले आए, लेकिन जीएसटी भारत के अंदर अकेला ऐसा जीएसटी है जिसमें इतने सारे रेट्स हैं, 5 रेट है भारत के अंदर जीएसटी पे। जीएसटी का मतलब होता है एक फ्लैट रेट हो, एक रेट हो बस, ठीक है, रेवेन्यू न्यूट्रल रेट हो एक, लेकिन भारत में इतने सारे रेट है, ठीक है। दूसरी बात दोस्तों, अब सरकार जीएसटी के बाद में सरचार्ज और सेस लगातार बढ़ा रही है, सिर्फ उसका एक ही पर्पज है, क्योंकि ये पैसा राज्य के साथ उसको साझा नहीं करना पड़ता। The trend includes the introduction of new levies like agriculture, infrastructure and development cess, 2021-22 में लेके आए थे इसको, ठीक है। कृषि अवसंरचना एंड विकास उपकर जैसे नए शुल्कों की लगातार सरकार शुरुआत करती जा रही है। ये जो प्रोलिफरेशन है, it impact the sharing of funds with the state as a significant portion of the tax revenue is excluded from the net proceed. क्योंकि ऐसा करती रही अगर वो सरचार्ज सेस का, तो फिर क्या होगा, राज्यों के पास जो नेट रेवेन्यू है, नेट प्रोसीड है, वो कम हो जाएगी, ठीक है। This is the problem. अब बात करते हैं दोस्तों राइड इन टाइड ट्रांसफर। ये क्या है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, सेस और सरचार्ज जो है इनको क्रिटिसिज्म है, क्योंकि सरकार का मानना है या स्टेट्स का मानना है कि इस चीज में ना प्रॉपर ट्रांसपेरेंसी नहीं है, जो फंड्स का यूटिलाइजेशन है अच्छे से वो नहीं हो पा रहा है। इनफैक्ट हमारे कैग ने भी इस बात को उठाया है कि जो सेस के अंदर में जो पैसा इकट्ठा और कलेक्ट किया जाता है उसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं है और उन फंड्स का प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो रहा है या नहीं हो रहा वो भी नहीं पता चल रहा। और भारत में कई सारे सेस लगते हैं, आप सुन लो, देख लो तुम कितने सेस हैं। Health and education cess, research and development cess, Swachh Bharat cess, road cess, clean energy cess. Cess का सिंपल मतलब है जो टैक्स के ऊपर टैक्स लगा दिया जाता है उसी को हम सेस और सरचार्ज कह देते हैं। बस इनका पर्पज होता है क्या कि मान लो रोड सेस लगा दिया, इसका मतलब क्या है कि भाई वो पैसा सिर्फ रोड के लिए यूज होगा, रोड डेवलपमेंट में, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में, तो ऐसे पर्टिकुलर पर्पज के हिसाब से सरकार पैसा लेती है। अब ये होता है उस चीज के लिए यूज या नहीं होता, वो कह रहा है, कैग भी कह रहा है कि भाई उसकी ट्रांसपेरेंसी नहीं है, वो फंड यूटिलाइजेशन हो भी रहा है नहीं हो रहा, हम कुछ नहीं कह सकते। Concern arising about the fund uses potential diversion from the state allocation and effective in fulfilling the intended goal, indicating transparency issue. यही मुद्दा है फंड का उपयोग हो रहा है कि नहीं हो रहा, राज्य आवंटन में से संभावित विचलन और इच्छित लक्ष्यों का पूरा करने की जो प्रभावशीलता है उसके बारे में लगातार चिंताएं उत्पन्न हो रही है, जो पारदर्शिता के मुद्दों की ओर संकेत देती है। अब सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन ने क्या कहा, उन्होंने कहा भाई ये काम कर लो, मुद्दा तुम्हारा सॉल्व हो जाएगा। क्या बोला गया? शेयरिंग डिविजिबल पूल रिसोर्सेज, विभाजक पूल संसाधनों को साझा करना, मतलब टैक्स और सेस का पैसा बांट लो इनके साथ में। हिस्टोरिकल जो रॉन्ग हुआ है वर्टिकल डिवोल्यूशन में, जो अब से जो चीजें चली आ रही है उसको ठीक कर लो। Accurate publishing accurate estimate of net proceed, जो नेट प्रोसीड आती है उसको एक्यूरेटली बताओ आप, सरकार उसको, केंद्र सरकार सीधे सीधे और सही तरीके से बताए। जो सेस और सरचार्ज आप ला रहे हो उनकी एक लिमिट इंट्रोड्यूस कर दो कि इससे ज्यादा नहीं होगा, ठीक है, ये चीज है। ये इंश्योर करो कि एक टाइम के बाद आपने रोड सेस लगाया है या सरचार्ज लगाया है वो एलिमिनेट खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं कि बार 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 आप उसको एक्सटेंड किए जा रहे हो। Addressing horizontal devolution inequalities for fiscal federalism survive. तो ये सारे के सारे सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन ने कुछ रिकमेंडेशन दिए कि महाराज ये कर लो ताकि ये जो प्रॉब्लम है, जो बैठे हुए हैं जंतर मंतर पे स्टेट्स, यहाँ के चीफ मिनिस्टर आके वो नहीं करेंगे, ठीक है, उनका तो ये एक बड़ा मुद्दा है दोस्तों, ठीक है। This can be done to avoid the such friction. अब समझ में आ रही है बात तो बताओ मुझे कमेंट बॉक्स में, ओके की रिपोर्ट करो। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ग्रीन इलेक्शन इन इंडिया, देखो बाकी चीजों में ग्रीन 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 तो सुन रहे होगे, अब इलेक्शन में भी ग्रीन की बात आने लग गई है। Now what is the meaning of this green election? देखो अगर चाहो तो तुम नाम से ही समझ सकते हो दोस्तों, जब इलेक्शन होता है ना कितना कार्बन एमिशन होता होगा सोचो, कितने सारे लोग रैलियां करते हैं, उसमें ट्रांसपोर्ट व्हीकल ये वो फलाना ढिमकाना, बिजली चलती है। उसके अलावा लोग जब एडवर्टाइजमेंट करते हैं तो उसमें भी प्लास्टिक के वो बनवाते हैं, फ्लैग वगैरह, झंडे, होर्डिंग बनते हैं, फ्लैक्स बनते हैं। तो ये सब क्या है दोस्तों, ये एनवायरनमेंट के ऊपर एडिशनल बर्डन ही तो है। इसीलिए अब जब पांच राज्यों में चुनाव हुए थे ना 2023 में, तो जो हमारे इलेक्शन कमीशन है उसने इस, इस बात की डिमांड की थी कि यार जो इलेक्शन है it should be green, green election को हमें बढ़ावा देना चाहिए, ग्रीन इलेक्शन की तरफ हमें सोचना चाहिए, ग्रीन इलेक्शन को ध्यान में रखना चाहिए। तो उसके ऊपर में एफिशिएंटली काम हो उसकी तरफ बात हुई थी। Stop the dithering and encouraging, stop the dithering and encourage the green election in the India, ये बात हुई थी। तो ये भी अगर आपका आर्टिकल आया हुआ है। और 2014 में तो अभी आपको पता है लोकसभा में चुनाव होने वाले हैं और कई सारे स्टेट्स भी हैं जिनमें चुनाव होंगे। तो चलिए इसको देखते हैं। अगस्त 2023 के अंदर में पहली बार हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इसकी बात कही थी कि भैया आप जो कम से कम जो एडवर्टाइजमेंट वगैरह कर रहे हो, उसमें आप नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल का इस्तेमाल मत करो, मुख्य रूप से प्लास्टिक का इस्तेमाल मत करो, ठीक है। हर इलेक्शन में आप देखोगे तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका कार्बन फुटप्रिंट बहुत ज़्यादा होता है, रैलियां होती हैं, उसमें लोग आते जाते हैं, तो वो सब क्या है, ग्रीन एमिशन करता है। तो उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए, there should be a eco friendly election which would be boost the environment stewardship along with the civic participation. प्रत्येक चुनाव के अंदर आयोजक में परिहार्य कार्बन पद चिन्ह उत्पन्न होता है। पर्यावरण अनुकूल चुनाव की आवश्यकता है जो नागरिकों की भागीदारी के साथ साथ पर्यावरणीय प्रबंधन को भी क्या करे, बढ़ावा दे। इसकी बात यहां पे हुई है, ठीक है। Now what are the green election? क्या है ग्रीन इलेक्शन? देखो ग्रीन सिंपल है, ग्रीन वर्ड किसी के साथ भी जोड़ दो उसका सिंपल मतलब है क्या कि कार्बन एमिशन नहीं होना चाहिए, एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं होना चाहिए, दैट इज द ग्रीन. उसके जो इकोलॉजिकल फुटप्रिंट है वो नेगेटिव नहीं होने चाहिए, एनवायरनमेंट को नुकसान ना पहुंचाए, दैट इज ग्रीन. समझ में आ रही बात? तो इसमें क्या है दोस्तों, जब आप इलेक्शन में जा रहे हो तो आप सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस करो जिससे ना कोई कार्बन एमिशन हो रहा हो, जिससे ना कोई नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट आपका जनरेट हो रहा हो। इसीलिए इसमें क्या क्या आता है, इस अभियान में सामग्री के लिए केवल टिकाऊ सामग्री, सस्टेनेबल मटेरियल का इस्तेमाल करो आप, ठीक है। डिजिटल वोटिंग सिस्टम हम लेके भी आए ना, पहले बैलेट पेपर से होता था, अब ईवीएम आ गई तो बहुत सारा कागज बचता है उससे, ठीक है। उसके बाद ऊर्जा कुशल परिवहन, जब आप रैलियां कर रहे हो तो उसमें ऐसे वाहनों का यूज करो जो ग्रीन एनर्जी पे चलते हो, और जो अपशिष्ट पदार्थ है यानी कि जो वेस्ट है वो कम जनरेट करो। ये बात जो है दोस्तों ग्रीन इलेक्शन के अंदर में होगी, तो इलेक्शन ग्रीन होगा। Now what are the, हमने भी तो कुछ किया भी तो होगा ना अभी सर, हमने क्या क्या चीजें की हैं सर इंडिया के अंदर में इसको इंप्लीमेंट करने के लिए। तो सबसे पहले हमने किया ईवीएम, हम ईवीएम लेके आए थे। ईवीएम जो है वो इंडिया में इंट्रोड्यूस हुआ 1998 और 2001 के बीच में। अब ईएम, ईवीएम आने से सिर्फ आपको बटन दबाना पड़ता है, तो पहले पेपर लो, ठप्पा मारो तब डलता था, तो उसमें बहुत सारा कागज यूज होता था ना। केरला ने क्या कहा, केरला बोला कि भाई सिंगल यूज प्लास्टिक बैन है, बहुत अच्छे काम करता है वैसे केरल। केरल ने कहा, केरल मैं बोल दूंगा दिक्कत हो जाती है, ठीक है। जैसे हिंदी में हमने हमेशा कर्नाटक पढ़ा है, ठीक है, हम हिंदी मीडियम में पढ़े हैं भाई, तो हमें कर्नाटक पढ़ने में आता है, कर्नाटका नहीं पढ़ने में आता कभी भी। Karnataka is basically in the English, ठीक है, कर्नाटका तो वो इंग्लिश में आता है। एक शॉर्ट हमने बनाया दक्षिण की रिवर्स के ऊपर, तो मैंने कहीं कर्नाटका तो कहीं मैंने कर्नाटक बोल दिया, ठीक है, तो many people get offended. Similarly भाई हम जब हिंदी में पढ़ते हैं, हमारी गलती नहीं है यार, हमसे क्यों बहस कर रहे हो, रैदर देन कई लोग करते हैं, बहस करने से अच्छा क्या है। इनफैक्ट वीडियो जो बनती है उसमें तो केरला ही लिखा हुआ है, भाई तुम्हें केरल नहीं पढ़ना, तुम्हें केरला पढ़ना है, वहां से पढ़ लो। और क्या पता मेरी जबान हकलाती हो, तुतलाता हूं मैं, मैं केरला बोल ना बोल पाऊं, केरल बोलूं।
तो rather than doing these kind of thing, ठीक है, फिर वो ज्ञान देने लगेंगे, अरे खुद को नॉलेज नहीं है, पहले खुद पढ़ के आ, इट्स नॉट कर्नाटका, कर्नाटक नहीं, इट्स कर्नाटका। अरे भाई इनसे कुछ फर्क नहीं पड़ता, लिखा हुआ है ना दोस्तों, पढ़ ले वहां पे, जो मैं बता रहा हूँ चीज वो सुन ले, इन्फॉर्मेशन ले ले, बट उसमें वो क्या नॉलेज, इंडिया इज लाइक इतने, मतलब इस तरीके के लोग अब भारत में हो गए हैं ना, ठीक है, कमियां ढूंढने के लिए बैठे हैं। आप अच्छी चीज पढ़ाओ ना तो कोई रिएक्ट नहीं करेंगे, दे विल नॉट एंगेज्ड। आपने अच्छी चीज बता दी, कोई कुछ नहीं, आपने गलती कर दी भाई साहब उस पर कमेंट जरूर करेंगे, गालियां देंगे एक तो एक दो तीन तो, ठीक है, कि ये है वो उल्टी सीधी लिखेंगे और फिर कहेंगे ये चीज़ कर, अरे कुछ नहीं होता भाई इससे, वो वीडियो में देख ले वो सही लिखा हुआ है, ठीक है, इतना ज्ञानी है ना तो अपनी आँख खोल के वहाँ पे भी देख ले वो सही लिखा हुआ है, बट उनको करना होता है। सो इसीलिए मैं कह रहा हूँ नॉट केरल, इट्स केरला, ठीक है। तो Kerala ban single use plastic, तो केरला ऐसी अच्छी अच्छी चीज़ें करता है, बट इट्स नॉट. अब हिंदी वाले जो बच्चे, हमारी गलती नहीं है ना भाई, भारत में एजुकेशन ऐसा है, हम क्या करें, ठीक है, हम भी तुम्हारे जैसे ही हैं भाई। तो केरला जो है या केरल जो है, उन्होंने कहा था सिंगल यूज प्लास्टिक बैन करो। इसके बाद गोवा के अंदर में भी इको फ्रेंडली इलेक्शन बूथ लगे थे दोस्तों, 2022 का जो चुनाव हुए थे वहां पर जो गोवा का स्टेट है बायोडाइवर्सिटी बोर्ड है उसने यहाँ पे स्टार्ट किए। तो दीज आर द थिंग्स. यहाँ पे उन्होंने क्या किया, जितनी भी चीज़ें हैं वो ट्रेडिशनल जो आर्टिशन थे इनके यहाँ पे, उनकी चीज़ों को उन्होंने इस्तेमाल किया एंड ऑल दैट थिंग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ऐसा इंडिया में तो है ही, दुनिया में भी है। देखो दुनिया में एक श्रीलंका ने एक इनिशिएटिव लिया था, पता है आपको श्रीलंका ने क्या किया, उन्होंने हिसाब लगाया कि इस चुनाव के अंदर में कितना पोल्यूशन हुआ होगा, कितना कार्बन एमिट हुआ होगा। 2019 के चुनाव में उन्होंने हिसाब लगवाया। फिर उन्होंने पता क्या किया, उन्होंने हिसाब लगाया कि अच्छा इतनी कार्बन एमिट हुई होगी, तो इतनी कार्बन एमिट होती है तो हम इतने पेड़ लगाते हैं। तो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव था, 2019 में श्रीलंका ने किया था, तो हम भी ऐसा कर सकते हैं। इसको श्रीलंका का कार्बन सेंसिटिव इलेक्शन कैंपेन का नाम दिया गया था। ऐसे ही एस्टोनिया ने किया। एस्टोनिया ने क्या किया, उन्होंने कहा फिजिकल वोटिंग होगी नहीं, डिजिटल वोटिंग कराएंगे, ठीक है, घर बैठे वोट कर दो। तो इससे क्या होगा, वोटर भी एंथुजियास्ट होता है। मान लो कोई दूसरे राज्य में वोट डालने के लिए जाए जाए ना जाए, लेकिन जब आप इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग करोगे सब लोग वोट करेंगे, वोटर पार्टिसिपेशन बढ़ता है और वो ग्रीन प्रोसेस होती है। बट जाहिर सी बात है इसके अपने नुकसान भी होंगे, ठीक है, फ्रॉड वगैरह ये वो हैकिंग वैकिंग वो भी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट। अरे मुझे पता है कमेंट करते हैं, मैं भी इतना रिएक्ट नहीं करता, पता है क्यों, जब वो लोग कमेंट करते हैं तो वो वीडियो और ज़्यादा पुश होता है, <laughs> ठीक है। मैं एक दिन एक पता है एक मणिपुर की लड़की थी, तो उसने पता नहीं क्या कुछ गलती की थी वीडियो में, उस पर इतनी कमेंट ठोक दी ना लोगों ने, वीडियो वायरल हो गया। अच्छी बात है, वो पब्लिसिटी कर रहे हैं, ठीक है, अपने लिए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना, कोई टेंशन नहीं है।
ज्ञानी बनते हैं, बनने दो यार, अपना जो काम है वो करते रहेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों हीमोफीलिया ए। देखो ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर होता है जो जीन, एक जीन जेनेटिक म्यूटेशन की वजह से होता है, ठीक है। तो ये कोई वायरस से नहीं होती। इसमें क्या होता है, आपका जो ब्लड क्लॉटिंग है वो नहीं होती, आप कट गया तो खून का थक्का नहीं बनेगा, इसमें ये होता है खून बहता रहेगा बहता रहेगा। तो ये किसकी वजह से होता है, हीमोफीलिया ए। अब इसका जो है भारत के अंदर में रिसर्च चल रही थी कि gene genetic therapy, gene, gene editing के माध्यम से हम इसका इलाज कर ले। तो इसका कह रहा है कि जो फर्स्ट ह्यूमन ट्रायल थी ना वो सक्सेसफुल रही है, ठीक है। India conducted first clinical trial for the haemophilia A gene therapy, ठीक है। ये हमारे साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्टर ने कहा है। कहां पे हुई है? Christian medical, Christian medical college Vellore के अंदर में हुआ है। सो, क्या होता है हीमोफीलिया है? एक जेनेटिक डिसऑर्डर होता है that impairs the body availability of availability to the form blood clots resulting in the prolong bleeding. लगातार खून निकलता रहेगा निकलता रहेगा, ये इसका प्रॉब्लम है। ये एक रेयर कंडीशन है दोस्तों, और इसमें ब्लड क्लॉटिंग प्रोटीन्स जो हैं वो नहीं होते, तो एबनॉर्मल क्लॉट फॉर्मेशन होती है या होती नहीं है। ये होता क्या है दोस्तों, ये एक इनहेरिटेड होता है एक्स लिंक्ड क्रोमोसोम के अंदर, जो X chromosome X Y chromosome होते हैं ना, तो एक्स क्रोमोसोम क्रोमोसोम के अंदर में जो डिफेक्ट आता है उसकी वजह से होता है। और क्योंकि एक्स जो है मेल डोमिनेटेड होता है, इसीलिए लड़कों में ज्यादा होता है, पुरुषों में ज्यादा होता है, महिलाओं में हीमोफीलिया ए जो है ये कम होता है दोस्तों। समझ में आ रही बात? हीमोफीलिया ए, हीमोफीलिया ए जो होता है ये म्यूटेशन की वजह से होता है in the gene which is responsible for producing the clotting. जो थक्का बनाने में जो जीन उपयोगी होता है ना, उसमें जब म्यूटेशन होता है तो उसकी वजह से हीमोफीलिया ए हो जाता है दोस्तों, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, क्लॉटिंग नहीं होती, बस सिंपल सी बात क्या है, क्लॉटिंग नहीं होगी। महिलाओं में मैंने बताया कम होता है, मेल्स के अंदर में ज्यादा होता है हीमोफीलिया ए का केस। जीन थेरेपी क्या होती है आप सबको पता है। जीन थेरेपी में बेसिकली हम क्या करते हैं, हम genetic editing CRISPR Cas nineteen जो है वो क्राइस्पर कैस नाइन, कैस नाइन ऐसी तकनीक का इस्तेमाल करके हम कोशिश करते हैं जो डिफेक्टेड जीन है, जो जिसमें म्यूटेशन हो रखा है, हम उसको काट दें और उसकी जगह नया जीन ऐड कर दें। इसको बोलते हैं gene therapy. Gene therapy, gene editing एक ही बात है, ठीक है। कई सारी बीमारियों का इलाज हम इसकी मदद से कर पाए हैं, कई सारी बीमारियों का इलाज हमने इसे ढूंढ लिया है, कैंसर जैसी भयानक बीमारी का इलाज हमने इसे ढूंढ लिया है। समझ में आई बात? चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, रेगुलेटरी सैंडबॉक्स स्कीम। ये क्या है दोस्तों? देखिए मैं आपको एक बात बताता हूं। जैसे मान के चलो कोई भी कोई प्रोडक्ट लेके आता है, कोई कोई चीज लॉन्च करता है, तो पहले उसको क्या करता है दोस्तों, एक, एक छोटे स्केल पे टेस्ट करता है, ठीक है। अब भारत के अंदर में मान लो आपको कुछ भी फाइनेंशियल प्रोडक्ट लेके आना। फाइनेंशियल प्रोडक्ट का मतलब है लोन वोन टाइप से related, which involves the matter of finance, पैसे संबंधित मामला है। तो होता क्या है कि आप जब पैसे संबंधित कोई भारत के अंदर कोई प्रोडक्ट लेके आ रहे हो या उसको आप टेस्ट कर रहे हो, लॉन्च कर रहे हो, तो देखना पड़ता है पैसे के मामले में ना बहुत सारी आरबीआई की गाइडलाइन ये वो फॉलो करना पड़ता है बहुत ज़्यादा। अब मान लो आप सिर्फ छोटे लेवल पे उसको टेस्ट करना चाहते हो, तो उसमें क्या होता है, कुछ रेगुलेशंस के अंदर में आपको छूट मिलती है ताकि आप उस प्रोडक्ट की उपयोगिता, उसके अंदर क्या किया जा सकता है, और रेगुलेटरी पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको कल जाके पता चलेगा कि इसमें क्या-क्या चैलेंज आ सकता है, सरकार को इसको रेगुलेट कैसे करना है, सरकार को इसको गवर्न कैसे करना है, क्या नियम कानून कायदे बनाने चाहिए जिससे अच्छे से एफिशिएंटली काम करेगा। तो ये जो होता है ना, इसके लिए एक टेक्निक अपनाई, अपनाई जाती है जिसको बोलते हैं रेगुलेटरी सैंडबॉक्स। इसका मतलब क्या है, एक छोटे टाइम के लिए, एक छोटे एरिया के अंदर जब कोई पायलट प्रोजेक्ट हम इंप्लीमेंट करते हैं तो कुछ रूल जो है, कुछ रेगुलेशन जो है उसमें हमें छूट मिलती है। उसी चीज को बोला जाता है सैंड रेगुलेटरी सैंडबॉक्स। तो उसमें कुछ आरबीआई ने नियम वियम जो है अपने ट्वीक किए हैं, RBI tweak norms related to the regulatory sandbox scheme. चलिए इसको देख लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। अब ये बस रेगुलेटरी सैंडबॉक्स क्या होता है आपको इतना पता होना चाहिए क्योंकि टर्म है, इंपॉर्टेंट है। रेगुलेटरी सैंडबॉक्स का जो मतलब होता है, ठीक है, इसको हम पायलट टेस्टिंग भी कहते हैं। कई बार ऐसे जो प्रोडक्ट्स होते हैं, इंश्योरेंस रिलेटेड प्रोडक्ट, ठीक है, कोई और ऐसे प्रोडक्ट जो होते हैं, उनको टेस्ट करने के लिए दोस्तों ये किया जाता है। It offers safe space for business as regulator may provide certain relaxation specifically for testing purpose. तो जब टेस्टिंग करनी है उसके लिए दोस्तों ये एक सुरक्षित स्थान का काम करता है जहां पर टेस्टिंग करते समय उस प्रोडक्ट की कुछ छूट दी जाती है। This approach provides a structural platform for regulation regulators to engage with industries and develop regulation. इससे सरकार को भी आइडिया हो जाता है कि अब छोटे लेवल पे हमने इसको किया है तो ये दिक्कतें आई हैं, और जब हम बड़े पे करेंगे तो ऐसा करेंगे तो सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी। तो ये सरकार के लिए भी एक मतलब मौका समझ के चलो आप, उनके लिए भी एक मंच होता है ना। ओके, चलिए ऑब्जेक्टिव क्या है ये सब आपको बता दिया है मैंने, पूरी चीज़ आप समझ जाओगे इसको समझ के, कोई टेंशन नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों स्वयं प्लस पोर्टल। अब हमारे एजुकेशन मिनिस्टर जो है उन्होंने स्वयं प्लस पोर्टल का इसको लॉन्च किया है दोस्तों। ये क्यों है? ताकि जो यूथ का पोटेंशियल है उसको अनलॉक किया जा सके। आज यूथ जो है डिप्लोमा डिग्री करके बैठे हैं, बेचारों को नौकरी ना मिल रही है ना, तो वो नौकरी कैसे मिले उनको, क्या हो क्या नहीं हो, उसके लिए पोर्टल लॉन्च की गई है। Union Ministry of Education and Skill Development and Entrepreneurship launch Swayam plus portal. इन्होंने स्वयं प्लस पोर्टल को लॉन्च किया है। दिस पोर्टल, दिस प्लेटफॉर्म क्या करता है दोस्तों, ये आपको कोर्स ऑफर करता है, और ये कोर्स जो है किसके द्वारा बनाए जाते हैं, it developed collaboratively, collaboratively with the industries aiming to enhance the employability of the college students. भाई इंडस्ट्री के साथ मिलकर ऐसे कोर्स बनाए जाते हैं ताकि जो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं ना, छात्र जो हैं, उनको, उनकी जो एम्प्लॉयबिलिटी है वो अच्छी हो सके, लाइफ लॉन्ग लर्नर लर्निंग जो है उनको मिल सके, है ना।
It offer program in the sector like manufacturing, energy, computer science and engineering, management studies, health care, hospitality and tourism, है ना। मुद्दा सिंपल है, क्या मुद्दा ये है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको बेहतर बनाया जाए, आज के हिसाब से उनको चीज़ें सिखाई जाए ताकि वो जो है उन चीज़ों के हिसाब से वो काम कर सकें, ठीक है, उन्हीं के हिसाब से आगे जाके वो अपनी चीज़ों को समझ सके, कर सकें। ये समझ में आई बात। ऑब्जेक्टिव क्या है दोस्तों? मंच का लक्ष्य पेशेवर विकास के लिए एक पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करना, प्रमाणन के लिए क्रेडिट मान्यता प्रदान करना और छोटे शहरों और ग्रामीण क्षेत्रों में शिक्षार्थियों तक इसकी पहुंच बनाना। ये बहुभाषी सामग्री और एआई मार्गदर्शन की सुविधा के साथ में मेंटरशिप, छात्रवृत्ति और नौकरी प्लेसमेंट प्रदान करेगा, ठीक है। एल एंड टी, माइक्रोसॉफ्ट और सिस्को जैसे उद्योग भागीदारों के द्वारा विकसित किया इस प्लेटफॉर्म का संचालन आईआईटी मद्रास के द्वारा किया जाएगा, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्टिव हो गया इसका। ओके दोस्तों, एक बार रिक्वेस्ट है यार, वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया आपने, लाइक तो कर दो, शेयर तो खैर अब नहीं करना, एक बार वीडियो को लाइक कर दो, it's my humble request, जिन्होंने कर दिया बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी अगर आप कर रहे हैं दोस्तों UPSC की तैयारी, तो हमारा ज़्यादातर समय जो है दोस्तों यहीं पे जा रहा है। आप हमारे साथ में हमारा टारगेट प्रीलिम्स बैच ज्वाइन कर सकते हो। दुनिया भारत की सबसे अफोर्डेबल और सबसे क्वालिटेटिव स्टडी हम आपको करा रहे हैं कहाँ पे, EduRathi ऐप के ऊपर। तो आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। किसी को भी अगर कुछ पूछना है आप इस नंबर पे कॉल करके, ये हेल्पलाइन है, यहाँ पे बात कर सकते हो और अपनी कोई भी क्वेरी, कोई भी डाउट जो है उसके बारे में आप यहाँ पे पूछ सकते हो, ठीक है। हमारे देखो जैसे ये कोर्स आ रहा है टारगेट प्रीलिम्स का, ऐसे हमारा geography optional, sociology optional, ethics, अलग अलग बैच चल रहे हैं। तो चाहो तो आप एक एक बैच ले सकते हो, ठीक है, आपके पास ऑप्शन है, या आप ना चाहो तो आप Membership ले सकते हो। एक साल, दो साल, तीन साल की Membership आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। Membership के अंदर क्या होता है, आपको पूरी ड्यूरेशन के अंदर में जो पढ़ाया जाता है, जितने भी हमारे प्री मेन सारे कोर्स आपको अवेलेबल होते हैं, प्री की तैयारी, मेंस की तैयारी, ठीक है, उसके अलावा ऑप्शनल की तैयारी, मेंटरशिप, आंसर राइटिंग सब आपको कराई जाती है दोस्तों। किसके माध्यम से, यहाँ पे Membership में। तो जाइए दोस्तों फटाफट जाके आप एनरोल कर सकते हैं। एनरोलमेंट का तरीका मैंने आपको बताया है दोस्तों, सिंपल EduRathi डॉट कॉम जो है ये हमारी वेबसाइट है, इस पे जाके अपने आप को लॉगिन कर लो, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। दूसरा आपको मैं बता दूं, गूगल प्ले स्टोर, यहाँ पे हमारी ऐप है जिस पे जाके भी आप कोर्सेज के अंदर में रजिस्टर कर सकते हो, यहाँ पे भी चीज़ों को आप देख सकते हो। बाकी कुछ समझ में ना आए तो you can call on this number, इस नंबर पे बातचीत करके आपको सारी चीज़ बता और समझा दी जाएगी, ठीक है। Now on this note we are ending this session, इस सेशन को हम समाप्त करते हैं। Thank you very much, take care, bye bye दोस्तों, मिलते हैं।